फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं चेक पॉइंट थ्री का। There is no change in the volume of a wire due to the change in its length on stretching. कोई वायर है और उसको स्ट्रेच कर रहे हैं, उसकी लेंथ बढ़ रही होगी, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम हो रहा होगा, लेकिन उसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं हुआ है। तो उसका पॉइजन्स रेशियो पूछने कितना है। तो पॉइजन्स रेशियो हम फाइंड कर सकते हैं कि अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो कितना है, लेकिन आपको वैल्यू याद रखनी है। पॉइजन्स रेशियो होता है हाफ। अगर पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू हाफ है तो वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं होता है। ठीक, इसको हम चाहें तो फाइंड कर सकते हैं। किस तरह से फाइंड करते हैं तो वो आप समझो आराम से। जैसे मान लिया वायर जो था, वायर सिलेंड्रिकल शेप में होगा, तो उसका जो वॉल्यूम होगा वो होगा पाई आर स्क्वायर एल, और वो होगा इसका वॉल्यूम। अब हमें, हमने एलोंगेशन किया है, लेंथ बड़ी होगी, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन या रेडियस है वो कम हुई होगी, लेकिन वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं होगा। तो वॉल्यूम का डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो। तो इसको हम डिफ्रेंशिएट करने जा रहे हैं, तो पाई तो कांस्टेंट है, उसको बाहर ही रखते हैं। पहले आर स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो आर स्क्वायर का हो जाएगा two R into D R. General differentiation है, किसी के रिस्पेक्ट में नहीं है। और ये एल हो गया। फर्स्ट इंटू सेकंड का फॉर्मूला लगा रहे हैं, पहले आर स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट करेंगे, एल से कुछ नहीं कहेंगे, फिर प्लस लगाएंगे, फिर एल को डिफ्रेंशिएट करेंगे और आर स्क्वायर से कुछ नहीं कहेंगे। ठीक, तो ये हो गया प्लस आर स्क्वायर और एल का डेरिवेटिव होगा D L is equal to volume तो कांस्टेंट है, तो वॉल्यूम का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा आपका, जीरो। तो यहाँ से देखते हैं एक आर और एक आर कॉमन लेके जीरो में चला जाएगा, ये पाई भी कॉमन लेके जीरो में चला जाएगा, तो यहाँ जो बचेगा वो आपका बचेगा two D R into L plus R into D L is equal to zero. इस वाले फैक्टर को उधर लेके आते हैं, तो आर इंटू डी एल जो आपका आएगा वो आपका आ जाएगा minus two times D R into L. इससे डिवाइड कर ले रहे हैं, टू को यहाँ ले आ रहे हैं, तो ये आज आपका आ जाएगा हाफ, और इस तरफ आ जाएगा minus D R into L divided by R into D L. तो ये जो लिखा हुआ है ये पॉइजन्स रेशियो है, इसको गौर से देखो, ये है minus times D R by R divided by D L by L. ऊपर जो है वो लेटरल स्ट्रेन है और नीचे जो है वो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन है। लेंथ में जो स्ट्रेन होता है वो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होता है और रेडियस या डायमीटर में जो स्ट्रेन आता है वो लेटरल स्ट्रेन होता है। ठीक है, तो minus of lateral strain upon longitudinal strain, यही पॉइजन्स रेशियो होता है और इसकी वैल्यू क्या आ गई, हाफ। तो ये आपको आगे के लिए ध्यान रखनी है, अगर पॉइजन्स रेशियो की वैल्यू हाफ है इसका मतलब ये है कि लेंथ बढ़ेगी, एरिया कम होगा, लेकिन उसका वॉल्यूम क्या रहेगा, वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा। ठीक, Which statement is true for a metal? तो मेटल के लिए शेयर स्ट्रेन जो, जो शेयर मॉडुलस होता है वो कम होता है, यंग्स मॉडुलस जो होता है वो ज़्यादा होता है। ठीक है, मेटल्स को स्लाइड कराना जो है वो आसान काम होता है और खींचना जो है वो मुश्किल काम होता है। तो ईटा जो है वो कम होगा और यंग्स मॉडुलस जो है वो ज़्यादा होगा मेटल्स के लिए।
थर्ड जो क्वेश्चन है वो आपको फॉर्मूला याद ही करना पड़ेगा। यंग्स मॉडुलस और मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी और पॉइजन्स रेशियो में एक फॉर्मूला होता है, वो तीन, तीन या चार बेसिक, टोटल बेसिक चार फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। किन किन के बीच में रिलेशन होता है, एक यंग्स मॉडुलस होगा, एक शियर मॉडुलस होगा, एक बल्क मॉडुलस होगा, एक पॉइजन्स रेशियो होगा, ठीक है। तो इनमें टोटल चार फॉर्मूले बनते हैं, वो चारों फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, उनमें से कोई एक फॉर्मूला ये लग जाएगा यहाँ पे और सॉल्व होकर आपको आंसर मिल जाएगा। और वो याद रह नहीं पाते हैं तो उनको एग्जाम के टाइम ही याद करना होता है, मतलब एग्जाम अगर कल है तो एक या दो दिन पहले, बस उतना ही। स्ट्रेस और स्ट्रेन कर्व दिया है, ये स्ट्रेस है, इधर स्ट्रेन है, और पूछ रहे हैं मैक्सिमम यंग्स मॉडुलस किस, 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 आ, कौन से मेटल का होगा। तो यंग्स मॉडुलस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है stress upon strain, stress upon strain. Young's, Young's modulus का जो फॉर्मूला होता है वो होता है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेस हो, कम से कम स्ट्रेन हो, तो उसका यंग्स मॉडुलस ज़्यादा होगा। तो वो किसका होगा, तो वो आएगा आपका ए पार्ट का। Substances which can be easily stretch to a large value of strain, उनका नाम होता है इलास्टोमर, जिनको, जिनके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेन क्रिएट हो सकता है, अपने लेंथ के कई गुना लेंथ तक जिनको खींचा जा सकता है, उनका नाम क्या होता है, इलास्टोमर्स। स्ट्रेच्ड रबर है, स्ट्रेच्ड रबर के पास क्या होती है, ऑब्वियसली इंक्रीज पोटेंशियल एनर्जी होती है, बी पार्ट। एक मेटलिक रॉड है, लेंथ एल है, क्रॉस सेक्शन एरिया ए है और उसका यंग्स मॉडुलस वाई है, कैपिटल वाई है ये, ठीक। और रॉड को इलोंगेट किया हमने स्मॉल वाई अमाउंट से, तो ये आपका डेल्टा एल होगा। तो वर्क डन किसके प्रोपोर्शनल होगा, तो work done definitely delta L के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। जो वर्क डन होता है वही इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी होता है, और वो होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। एक्स यहाँ पे जो है वो स्मॉल वाई का स्क्वायर है, और के जो होता है, तो हमने पढ़ा हर इलास्टिक रॉड एक स्प्रिंग की तरह बिहेव करती है जिसका spring constant Y A by L होता है। तो ये होगी इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी जो कि उस वायर में स्टोर होगी, C part. Work done per unit volume पूछ रहे हैं, अगर हम लेंथ कितने परसेंट बढ़ाएँ, वन परसेंट से, और यंग्स मॉडुलस आपको दिया है, ठीक है। तो work done per unit volume या energy store per unit volume, जिसको एनर्जी डेंसिटी कहते हैं, तो उसका फॉर्मूला होता है half stress into strain, half stress into strain. और जो स्ट्रेस होता है वो खुद यंग्स मॉडुलस इंटू स्ट्रेन के बराबर होता है, तो स्ट्रेस हटा के हम लिख सकते हैं यंग्स मॉडुलस इंटू स्ट्रेन। तो क्या फॉर्मूला बनेगा finally, half Young's modulus into strain का स्क्वायर। ये फॉर्मूला बनेगा एनर्जी डेंसिटी का या work done per unit volume का। हाफ यंग्स मॉडुलस की वैल्यू कितनी दी है, तो nine into ten power eleven है, और स्ट्रेन जो है वो वन परसेंट लेंथ का इंक्रीमेंट हुआ, यानी पॉइंट जीरो वन होगा, वन बाई हंड्रेड होगा, वन परसेंट का मतलब वन बाई हंड्रेड होगा। उसका स्क्वायर करेंगे तो ये आपका आएगा फोर पॉइंट फाइव, और टेन की पावर कितनी आने वाली है, यहाँ चार है और एक ग्यारह है, तो सात पावर बचने वाली है। तो आपका आंसर बनेगा बी पार्ट।
अगले क्वेश्चन में कह रहे हैं एक लोड है दस के जी का, उसको वायर से हैंग किया, उसके एक्सटेंशन दो, extension then extension of two metre is produce, दो मीटर एक्सटेंशन प्रोड्यूस हुआ। वर्क डन पूछ रहे हैं कितना होगा, ठीक है, रिस्टोरिंग फोर्स ने कितना वर्क किया होगा, ठीक। तो अगर दो मीटर का एक्सटेंशन प्रोड्यूस हुआ तो work done by restoring force negative होना चाहिए। Work done against restoring force तो पॉजिटिव होना चाहिए, लेकिन work done by restoring force negative होना चाहिए, क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स लग रहा होगा, जैसे एक वायर है, आराम से समझो इस बात को, एक ये एक मान लिया एक वायर है और यहाँ पे आपने लोड हैंग किया और ये वायर जो है वो इलोंगेट हो गया, ठीक। तो रिस्टोरिंग फोर्स तो ऊपर की तरफ लग रहा होगा, जबकि इलोंगेशन कहाँ हुआ है, नीचे की तरफ, तो रिस्टोरिंग फोर्स का वर्क डन तो नेगेटिव आना चाहिए, तो ये सारे आंसर नेगेटिव होने चाहिए। और देख लेते हैं वैल्यू कितनी आएगी, ठीक है, वैल्यू कितनी आएगी तो आराम समझना। रिस्टोरिंग फोर्स जितना वर्क करता है, work done by internal restoring force, आराम से देखते जाना, इंटरनल रिस्टोरिंग फोर्स जो होगा वो आपका माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर के फॉर्मेट का होगा, ठीक है। स्प्रिंग की तरह आप इसको सोचो कि स्प्रिंग है और नीचे खींचा आपने स्प्रिंग को, तो स्प्रिंग फोर्स ने कितना वर्क किया होगा, तो माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक, माइनस हाफ। अब के एक्स मैं अलग कर रहा हूं और एक अलग, एक एक्स अलग किया, ये जो के एक्स होगा यही तो वेट एम जी के बराबर होगा, तो क्या आंसर बनेगा, हाफ के एक्स जो है एम जी के बराबर होगा, एम जी तो आपका सौ न्यूटन हो गया, और इलोंगेशन जो है वो दो मीटर है, तो ये कैंसिल आउट हो गया, तो work done by internal restoring force जो आया वो माइनस हंड्रेड जूल आया। तो आपका आंसर बनेगा बी पार्ट, बट इसमें क्या और लगा होना चाहिए था, माइनस भी लगा होना चाहिए था। A wire suspended vertically from one of its end is stretched by attaching a weight of 200 Newton at the lower end. The weight stretches the wire by 1 millimeter. The energy store, हाँ अब ये सिंपल पूछ रहे हैं एनर्जी स्टोर कितनी होगी, तो एनर्जी स्टोर तो सिंपली हाफ के एक्स स्क्वायर होगी, और इसको भी वैसे ही करेंगे, के एक्स इंटू एक्स लिख लेते हैं, और के एक्स जो होगा वो वेट हो जाएगा 200 न्यूटन, और एक्स जो है वो इलोंगेशन होगा 1 मिलीमीटर, तो कितना आने वाला देखते हैं जरा, हाफ के एक्स हो गया 200 और एक्स जो है इलोंगेशन 1 मिलीमीटर, 1 मिलीमीटर मतलब हो गया वन बाई थाउजेंड, एक दो एक दो, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा पॉइंट वन जूल। तो आपका आंसर बनेगा ए पार्ट। स्प्रिंग को हमने एक्स इलोंगेट किया है लोड करने पे, कुछ वेट हैंग किया होगा, और एनर्जी स्टोर्ड जो है वो पूछ रहे हैं कितनी होगी, और टी जो है वो स्प्रिंग में टेंशन है और के स्प्रिंग का कांस्टेंट है, तो फॉर्मूला तो ये होगा हाफ के एक्स स्क्वायर। अब एक्स के टर्म्स में आंसर है भी और नहीं भी है, तो जरा टी इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करते हैं तो दो तरीके हैं, या तो आप इसको ऐसे लिख लो हाफ के एक्स इंटू एक्स और इस के एक्स को लिखो टी, तो एक फॉर्मूला तो ये हो जाएगा T into X by two, या एक तरीका ये हो सकता है कि के से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो, तो ऊपर हो जाएगा के स्क्वायर एक्स स्क्वायर और नीचे हो जाएगा टू के, और के एक्स टी के बराबर है तो ऊपर हो जाएगा आपका टी स्क्वायर अपॉन नीचे हो जाएगा टू के। So the answer will be, I think ये मैच कर रहा है आपका, हम्म, ये मैच कर रहा है, बी पार्ट आंसर मैच कर रहा है। दो वायर हैं ए और बी, सेम मटेरियल के हैं, ए का डायमीटर ट्वाइस है तो इसका मतलब and three times the length of B, A का डायमीटर डबल है और लेंथ तीन गुनी है, तो ऐसे बना लेते हैं, एक तरफ लिखते हैं ए, एक तरफ लिखते हैं बी, और दोनों सेम मटेरियल के हैं तो यंग्स मॉडुलस दोनों का सेम होगा, और ए का डायमीटर डबल है तो ए का अगर डायमीटर डबल है तो क्रॉस सेक्शन एरिया चार गुना हो जाएगा, इसका फोर ए होगा, इसका सिर्फ ए होगा, और लेंथ ए की जो है वो तीन गुनी है, यानी इसकी लेंथ अगर एल है तो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी थ्री एल, और <coughs> दोनों को सेम फोर्स से खींचा गया है, दोनों पे फोर्स जो लगाया वो सेम लगाया है, तो एनर्जी स्टोर्ड का रेशियो पूछ रहे हैं, एनर्जी स्टोर्ड का रेशियो पूछ रहे हैं, तो फॉर्मूला बनाते हैं एनर्जी स्टोर्ड का क्या होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर, के कितना होगा, के होगा आपका Y A by L into delta L, delta L की वैल्यू क्या होती है, डेल्टा एल होता है F L upon Y A का स्क्वायर, ठीक है। हम वो फॉर्मेट बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो, जो हमारे पास है अवेलेबल, ठीक है, या इसको इतना कॉम्प्लेक्स ना करके थोड़ा सिंपल कर सकते हैं। फॉर्मूला होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। अब इसमें ऐसा कर रहे हैं के से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, के से डिवाइड कर रहे हैं, तो ऊपर के स्क्वायर हो जाएगा, नीचे के हो जाएगा। तो हम फॉर्मूला यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं F square upon two K. इसको बनाना सिंपल इसलिए क्योंकि फोर्स दोनों केसेस में सेम है, तो एफ स्क्वायर तो सेम है, यानी एनर्जी जो है वो के के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गई, और के की वैल्यू डाल देते हैं, के होता है वाई ए बाई एल, तो ये आपका बनेगा F square upon two Y A by L. और यंग्स मॉडुलस भी सेम है क्योंकि मटेरियल सेम है और फोर्स भी सेम लग रहा है, यानी जो एनर्जी स्टोर्ड है वो एल अपॉन ए के प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो U one upon U two अगर हम लिखेंगे तो ये आपका आ जाएगा L one upon A one divided by L two upon A two. सारी वैल्यू डाल देते हैं। पहले की लेंथ है थ्री एल और एरिया है फोर ए, फोर ए तो यहाँ नीचे जाएगा। दूसरे की लेंथ है एल और एरिया है ए, तो ए से ए कट गया, एल से एल कट गया, तो आंसर कितना आया, आंसर आया थ्री इज टू फोर। तो आपका आंसर बनेगा A part, sorry B part, B part आपको आंसर मिलेगा। अगले क्वेश्चन में वायर की लेंथ दी हुई है, क्रॉस सेक्शन एरिया दिया हुआ है और एक्सटेंशन दिया हुआ है और यंग्स मॉडुलस दिया हुआ है, और वर्क पूछ रहे हैं कितना करना पड़ेगा, तो वर्क उतना ही करना पड़ेगा जितनी एनर्जी स्टोर होगी, और एनर्जी स्टोर का फॉर्मूला होगा हाफ के एक्स स्क्वायर, और के की वैल्यू क्या होती है Y A by L into X का स्क्वायर। इलोंगेशन आपको पता है, लेंथ आपको पता है, एरिया पता है, यंग्स मॉडुलस पता है, सब कुछ पता है, सारी वैल्यू डालो, सॉल्व कर लो, आपको आंसर मिल जाएगा।
When a force is applied on a wire of uniform cross section, cross section area दिया है वायर का और लेंथ दी हुई है और इंक्रीज इन लेंथ जो दिया वो भी वन मिलीमीटर दी हुई है। एनर्जी स्टोर्ड पूछ रहे हैं, सेम सेम सिचुएशन है। एनर्जी स्टोर्ड कितनी होगी, सेम सिचुएशन है, तो फिर से जो ऊपर वाला ही एकदम सेम है। ठीक है, आपको यंग्स मॉडुलस दिया है, एरिया दिया है, लेंथ दी है, एलोंगेशन दिया है, सब कुछ दिया है, एनर्जी स्टोर्ड पूछ रहे हैं, तो एनर्जी स्टोर्ड आप निकाल लीजिए हाफ के एक्स स्क्वायर का फॉर्मूला लगा के। फोर के जी मास हैंग किया हमने एक वायर पे, लाइट स्प्रिंग है बेसिकली, हुक्स लॉ ओबे कर रही है, और दो सेंटीमीटर का एलोंगेशन हुआ। तो work done required, work done, work required to be done on the external by the external agent in stretching the spring by five, पाँच सेंटीमीटर खींचने में कितना वर्क होगा, तो चार के जी वेट हैंग करके दो सेंटीमीटर खींच जा रही, तो हम के फाइंड कर सकते हैं उस स्प्रिंग का, M G equal to K X. ठीक है, एम जी कितना हो जाएगा, एम जी हो जाएगा फोर्टी, मैं जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट की जगह टेन डाल दे रहा हूँ, थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट आंसर आ जाएगा मेरा के, और एक्स कितना दो सेंटीमीटर यानी पॉइंट जीरो टू, तो के जो यहाँ से आ जाएगा तो पॉइंट हटाएँगे तो यहाँ पे ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो के टू थाउजेंड हो गया आपका न्यूटन पर मीटर। और पाँच सेंटीमीटर खींचने में कितना वर्क करना पड़ेगा, तो जो वर्क किया होगा वो उसकी इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होगा, जो कि हाफ के एक्स स्क्वायर होगा। हाफ के कितना है, के है आपका टू थाउजेंड और एक्स है पाँच सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो वो हो जाएगा पच्चीस इंटू टेन की पावर माइनस फोर, तो ये हुआ थाउजेंड टेन की पावर माइनस वन, तो ये आपका आंसर है टू पॉइंट फाइव जूल। तो अगर जी की वैल्यू अगर हमने मॉडिफाई करी होती तो शायद हमारा आंसर मिल जाता बी पार्ट टू पॉइंट फोर जूल।